गले में खराश की समस्या किसी को भी हो सकती है। गले में खराश काफ़ी तकलीफदेह साबित हो जाती है और इन्हें इससे बार बार जूझना पड़ता है। जब व्यक्ति को निगलने में पानी पीने के समय इत्यादि कामों को करते समय गले में दर्द होता है तो इसे गल, गले में खराश कहा जाता है। खराश का इलाज करने का सबसे आसान तरीका गरारा करना। ऐसे करने से गले की खराश दूर होती है और इससे व्यक्ति को थोड़ी राहत मिलती है। गरारे करने के साथ साथ गले में खराश का इलाज गर्म पानी पीकर भी किया जा सकता है। यदि कोई व्यक्ति गले में खराश से पीड़ित है तो वे इसका इलाज कराने के लिए गले की सिकाई भी कर सकते हैं। गले के खराश में मसालेदार भोजन का परहेज करना चाहिए, क्योंकि यह उनके सेहत को ख़राब कर सकते हैं। खट्टे फल, ब्रेड ना खाना, बिस्कुट का सेवन नहीं करना चाहिए, शराब भी नहीं पीना चाहिए। शराब गले में खराश से पीड़ित व्यक्ति को कुछ दिन के लिए रोक देना चाहिए। गले में खराश से पीड़ित व्यक्ति को गर्म या अच्छे से पका हुआ भोजन ही करना चाहिए। दलिया खिचड़ी खाना चाहिए, यह लाभदायक साबित होता है। दूध गर्म होने के साथ साथ निगलने में भी आसान होता है, जो गले में खराश जल्दी ठीक करता है। आमतौर पर गले में खराश दस दिन तक रह सकती है, लेकिन जब गले में खराश वायरस के कारण होती है, तब यह लंबे समय तक रह सकती है। ऐसी अवस्था में अच्छे डॉक्टर को दिखाना चाहिए, यही एकमात्र विकल्प है। गले में खराश को ठीक करने के सबसे सटीक तरीका नमक के पानी से गरारा करना है। यही मैंने अपने ऊपर भी आजमाया था और मेरा गला ठीक हो गया था। यदि यही वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।